समाज में तेजी से बदलाव आ रहा है। इसी बदलाव के साथ ही एक कोटेशन भी तेजी से सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है, बेटी पढ़ाओ बहू नहीं। और ये किसके कॉन्टेक्स्ट में हो रहा है? उनका नाम है SDM jyoti maurya, जो इस वक्त बरेली में तैनात है। तो आइए मैं बताती हूँ कि आखिर उन्होंने ऐसा क्या किया है जिसकी वजह से अब लोग बहुओं को पढ़ाने से डर रहे हैं। नमस्कार, मैं हूं समीक्षा दीक्षित और आपका स्वागत है SATYODaya MEDIA में। वक्त के साथ लोगों की मानसिकता भी बदलती जा रही है। पहले लोग अपनी बेटी को जितना प्यार देते थे, अब कई परिवार ऐसे आपने देखे होंगे जो अपनी बहुओं को भी उतना ही प्यार देते हैं, अपने बहुओं को भी वो उतना ही सपोर्ट करते हैं जितना कि वो अपनी बेटी को करते हैं। अपनी बहू को अपनी बेटी का दर्जा देते हैं। लेकिन इसके बाद जब उनकी बहू उनके साथ छल कपट करे, उन्हीं को सलाखों के पीछे पहुंचाने की तैयारी कर ले, तो फिर परिवार और पति कहाँ जाएगा। कुछ SDM jyoti maurya ने, ये बरेली में इस वक्त तैनात है और इनके ऊपर कई सारे आरोप इनके पति ने लगाए हैं, जो एक सफाई कर्मी है। उनका नाम है alok maurya। alok maurya बताते हैं कि उनकी और उनकी पत्नी ज्योति की शादी साल 2010 में हुई थी। दोनों हंसी खुशी रहते थे। आलोक उस वक्त प्रतापगढ़ में तैनात थे और ज्योति ने ऐसी इच्छा व्यक्त की कि उनको पढ़ना है, उनको अपने परिवार का, अपने पति का नाम रोशन करना है। जिस वजह से आलोक ने कहा कि उनके पास इतने संसाधन नहीं थे, पैसे की बहुत ज़्यादा कमी थी, क्योंकि वो एक सफाई कर्मचारी थे, कितनी ही सैलरी होगी। तो वो अपनी सैलरी में से उन्होंने कुछ पैसे बचाना शुरू किया, अपने खर्चों को काटा, उन्होंने अपने पिता से कर्ज लिया, अपने भाई से कर्ज लिया, जिसके बाद उन्होंने अपनी पत्नी jyoti maurya को इलाहाबाद में दाखिला दिलवाया और वहां पर कोचिंग सेंटर में उनकी पढ़ाई की शुरुआत करवाई। बताते हैं कि ज्योति ने, ज्योति ने पीसीएस की वो तैयारी कर रही थी और उन्होंने पीसीएस क्लियर भी कर लिया था साल 2015 में। साल 2015 वो वक्त था जब पूरा मौर्य परिवार बहुत ज्यादा खुश था, क्योंकि एक तरफ उनकी बहू एसडीएम बन चुकी थी, पीसीएस क्लियर कर चुकी थी और दूसरी तरफ उनके घर में दो जुड़वा बेटियों का जन्म हुआ था। ज्योति ने दो जुड़वा बेटियों को जन्म दिया था और आलोक बताते हैं कि उन्होंने अपनी जुड़वा बेटियों का नाम हंसी और खुशी रखा था। परिवार का माहौल बहुत ही अच्छा था, लेकिन ये सब कुछ सिर्फ साल 2020 तक ही चला, क्योंकि ज्योति अपने पति, जिन्होंने उनकी मदद की उनको इस मुकाम तक पहुंचाने में, उनका ससुराल, जिस ससुराल ने उन्हें सपोर्ट किया, वो उसी के खिलाफ एफआईआर कर देती हैं कि उनको वो मानसिक प्रताड़ित करते हैं, उनके साथ प्रताड़ना होती है, उनके ऊपर डाउरी का केस SDM jyoti maurya ने लगा दिया, जिसके बाद से ये मामला लगातार विवादों में बना हुआ है। jyoti maurya को लगातार क्रिटिसाइज भी किया जा रहा है और इतना ही नहीं, jyoti maurya ने दूसरी जगह संबंध भी बनाना शुरू कर दिया और उन्होंने जिनके साथ संबंध बनाए वो हैं होमगार्ड, जिनका नाम मैं आपको बताती हूँ, मनीष दुबे, होमगार्ड कमांडेंट हैं। मनीष दुबे के साथ ज्योति आ, उनका अफेयर, एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर शुरू हो गया, जिसको आलोक, जो उनके पति हैं alok maurya, जो सफाई कर्मी हैं, उन्होंने पकड़ लिया। उन्होंने बाकायदा उनको रंगे हाथों पकड़ा, उनके चैट्स भी पढ़े, जिसके बाद से आलोक ज्योति की सारी सच्ची सच्चाई जाने क्योंकि ज्योति को उन्होंने पढ़ाया लिखाया, इतनी मेहनत की, लेकिन उसके बावजूद भी ज्योति ने उनके परिवार के साथ चीट किया। इसलिए अब तेजी से लोग इस ज्योति को क्रिटिसाइज कर रहे हैं और कह रहे हैं कि बेटी पढ़ाओ बहू नहीं। लेकिन समाज में एक मैसेज जाना ये भी ज़रूरी है कि अगर एक व्यक्ति ने कुछ गलत किया है, इसका मतलब ये नहीं कि सभी एक जैसे हों। फिलहाल तो मामले की जांच चल रही है और इसके साथ ही आप इस चीज़ को लेकर क्या सोचते हैं हमें comment करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही ऐसे और भी वीडियोस हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।